हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब दोस्तों? फाइनली गणपति चौथ का त्योहार आ गया है, गणेश चतुर्थी आ गई है और हम सब के दिलों में एक ही चाहत है, आओ आओ गजानन आओ, आकर भक्तों का मान बढ़ाओ गजानन। ओम गण गणपते नमो नमः, श्री सिद्धि विनायक नमो नमः, अष्ट विनायक नमो नमः, ganpati bappa morya. बोलिए गणपति देव की जय। गणेश चतुर्थी का दिन है और आज से लेकर अनंत चतुर्दशी तक अगले दस दिनों तक गणपति देव की आराधना और पूजन का दिवस माना जाता है। अगर आप भी अपने घर में गणपति देव को बैठा रहे हैं तो आपको आज मैं बताऊंगी कि शुभ मुहूर्त कौन सा है, सही समय, सही काल और किस विधि से आपको सही तरीके से कैसे स्थापना करनी है, कौन सी गलतियां हैं जो आपको भूल से भी नहीं करनी है, वरना आपका जो बैठा बिठाया है पूजन की सारी मेहनत आपकी निष्फल हो जाने वाली है। सबसे पहले ज़रूरी होती है कि गणपति देव की हम एक प्रतिमा लाएं। अगर आपके घर पे है, आप उससे पूजन करना चाहते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। आप चाहें तो नई प्रतिमा ला सकते हैं और नहीं तो आप सुपारी के गणपति देव भी बना करके अपने घर में पूजा में स्थापित कर सकते हैं। सुबह से लेकर शाम के बाद कभी भी आपको चंद्रमा गलती से भी दर्शन नहीं करने चाहिए। सबसे पहले गणपति देव को स्थापित करने के लिए अपने घर को साफ सुथरा कर लें, अपने पूजा स्थल की साफ सफाई कर लें। और मान्यता ऐसी है, जैसे मैंने बताया कि दोपहर को करना है तो दोपहर के समय ही आपको स्थापना शुरू करनी चाहिए। आप मूर्ति इको फ्रेंडली लाएं, बाजार से लगाएं, लाएं, घर में बनाएं, सुपारी से बनाएं, या आजकल तो फिटकरी के गणपति इस बार बहुत आए हैं, वो आप ला सकते हैं। मिट्टी के गणपति अपने घर में मिट्टी ले करके गमले में से उससे आप गणपति बना सकते हैं। किसी भी प्रकार से आप गणपति बनाएं और फिर उनका विसर्जन आप बाद में इको फ्रेंडली तरीके से करें, ये सर्वश्रेष्ठ है। गणपति की स्थापना करने से पहले खुद को स्नान कर लें, अच्छे से नए या साफ धुले हुए वस्त्र पहने। ध्यान रखें पुराने कटे फटे वस्त्र आपको धारण नहीं करने चाहिए। अपने माथे पर थोड़े से कुमकुम और अक्षत से तिलक लगाएं और फिर पूरब दिशा की ओर मुख करके आसन पर बैठ जाएं। आसन भी आपका कटा फटा नहीं होना चाहिए, पत्थर आदि का आसन इस्तेमाल नहीं करना है। नॉर्मल कुश का आसन या फिर ऊनी आसन आप यूज़ करें। गणेश जी की प्रतिमा को किसी लकड़ी के पटरे या गेहूं, मूंग, ज्वार आदि के ऊपर आप लाल रंग का वस्त्र बिछा करके स्थापित कर सकते हैं।
या फिर एक साफ चौकी ले लें, उस पर लाल कपड़ा बिछा लें और उस पर थोड़े से अक्षत रखकर गणपति देव की प्रतिमा को स्थापित करें। केले के पत्ते पर भी स्थापना की जाती है, उस पर कर सकते हैं। और गणपति देव की प्रतिमा के दाहिने और बाहिने साइड अगर आप रिद्धि सिद्धि को नहीं लेकर के आए तो दो सुपारी ले लें और दोनों को रिद्धि सिद्धि का भाव करके उनके आजू बाजू एक एक सुपारी आपको रख देनी है। गणपति देव की चौकी के पास आपको तांबे या चांदी के कलश में या मिट्टी के कलश में जल भर के रखना है और कलश हमेशा दाहिनी ओर ही स्थापित करना है। इस कलश के नीचे आपको थोड़े से चावल या साबुत अक्षत जिनको हम कहते हैं वो रखें और इस कलश पर स्वस्तिक का चिन्ह बना करके मौली अवश्य बांधें। अब गणपति देव के दाहिनी ओर ही घी का दीपक आपको जलाना है। दीपक को भी आपको जब पर सीधा नहीं रखना है, इसके नीचे चावल रखें। पूजा का समय रोज आप एक ही समय पूजन करें, इस बात का ध्यान रखें। और गणपति देव की स्थापना के बाद अपने सीधे हाथ में यानी दाहिने हाथ में, राइट हैंड में अक्षत और गंगा जल लेकर के पूजा का संकल्प करना चाहिए। आप जितने दिन भी पूजा करना चाहते हैं, एक दिन, दो दिन स्थापना, दस दिन स्थापना, वो आप बोले कि या तो मैं आज करूँगा पूजन या दस दिन करूँगा, इस प्रकार से अपने गोत्र को बोलते हुए दिन, जगह, स्थान, जिस जगह पे आप बैठ करके व्रत को करेंगे वो सभी बोलते हुए आप एक संकल्प कर ले अपनी भाषा में कि मैं इतने दिन तक गणपति देव आप हमारे घर पे विराजमान रहिए, मैं आपकी पूजा और व्रत को करूँगा। ओम गणेशाय नमः या ओम गणपति नमः करते हुए आपको गणपति देव का आवाहन करना चाहिए पूजन करते हुए, और उनसे रिक्वेस्ट करें कि हे गणपति देव आप रिद्धि विद्धि के, रिद्धि सिद्धि के साथ हमारे घर पर विराजमान हो। अब आपको गणेश जी का पूजन शुरू करना है। अगर स्नान करा सकते हैं गणपति देव की मूर्ति को, अगर मिट्टी की मूर्ति नहीं है तो बहुत अच्छा है, आप गणेश जी को स्नान कराएं पहले जल से, फिर पंचामृत से, दूध, दही, घी, शहद और चीनी का मिश्रण बना करके और फिर शुद्ध जल से स्नान कराएं। मिट्टी की आदि की मूर्ति है तो आप जो दुर्बा घास होती है उसकी गांठ बना लें और उससे ये सब चीज़ आप हल्की हल्के छिड़कते जाएं। गणेश जी को दुर्बा या पान के पत्ते की सहायता से स्नान कराया जाता है, इसलिए वैसे ही स्थान स्नान कराएं। स्नान कराने के बाद पीले वस्त्र आपको गणपति देव को धारण कराने चाहिए। पीले वस्त्र नहीं भी है तो मौली से वस्त्र का भाव करें और धारण कराएं। इसके बाद जनेऊ ज़रूर आपको उनको चढ़ाना चाहिए। फिर उनकी प्रतिमा पर सिंदूर, अबीर, गुलाल आदि चढ़ाएं, चंदन चढ़ाएं, पीले रंग के, लाल रंग के फूलों से उनका श्रृंगार करें। फूलों की माला चढ़ाना चाहते हैं तो वो चढ़ाएं और रोली से तिलक करके थोड़ा सा अक्षत लगाएं और फिर मिठाई का भोग लगाएं। मिठाई या नैवेद्य में आप कुछ भी चढ़ा सकते हैं। सबसे प्रिय उनको तो सारी मिठाइयाँ, खीर, मालपुए, पेड़े, लड्डू सब पसंद होते हैं, पर नैवेद्य में मोदक, मिठाई, गुड़ सबसे ज़्यादा उनको प्रिय होता है।
इसके बाद उनको थोड़े से इत्र चढ़ाएं। इत्र आप उनको चमेली का, चंपा का, जो भी इत्र है आपके पास, केवड़े आदि का, वो आप चढ़ाएं, ये बहुत अच्छा होता है। और फिर मनमोहक सुगंध वाली धूप आपको करनी चाहिए। एक दूसरा दीपक आपको जलाना चाहिए। गणपति देव की प्रतिमा को दिखाकर हाथ धो लें और फिर हाथ पोंछने के लिए ध्यान रखें, आपको पुराना कपड़ा से हाथ नहीं पोंछना है, नए कपड़े का इस्तेमाल करना चाहिए। इसके बाद गणपति देव को एक नारियल और दक्षिणा प्रदान करें। अब अपने परिवार के साथ मिलकर भजन कीर्तन करें, आरती करें और ध्यान रखें गणेश जी की आरती में कपूर के साथ आरती आपको करनी चाहिए। घी में डूबी हुई एक, तीन, पाँच, सात इस प्रकार से ऑड नंबर्स की बातियां आपको लेकर के पूजा आरती करनी चाहिए। फिर आरती हो जाए तो हाथों में फूल लेकर गणपति देव के चरणों में पुष्पांजलि अर्पित करें और एक परिक्रमा आपको गणपति देव की करनी चाहिए। शास्त्र सम्मत है कि सिर्फ एक बार ही उनकी परिक्रमा की जाती है, पीछे घूमने की जगह नहीं होती क्योंकि दीवार के पीछे हम जगह नहीं छोड़ते हैं गणपति देव की स्थापना में, इसलिए अपने स्थान पर खड़े खड़े आपको एक परिक्रमा करनी चाहिए। किसी भी तरह की भूल चूक आपसे हुई है पूजा के दौरान, उसकी माफ़ी आप मांग लें और फिर आप शुभ लाभ की प्राप्ति के लिए गणपति देव को प्रतिदिन जितने दिन स्थापित रखेंगे पांच दुर्बा अर्पित करें और पांच हरी इलायची और पांच कमलगट्टे की बीज एक कटोरी में रखकर भगवान के चरणों में रख दें। रोज अलग अलग नहीं रखना है, पहले दिन रख देना है और लास्ट दिन तक उसको रखे रहना है। लास्ट दिन पूजा के दिन क्या करेंगे आप, जो कमलगट्टे के बीज है उसको कोई लाल या पीले रंग के रेशमी वस्त्र में बांध कर अपने मंदिर में या फिर अपनी तिजोरी में या वर्क प्लेस पर रख लें और जो इलायची है उसको प्रसाद स्वरूप परिवार वाले ही सिर्फ ग्रहण करें। दोस्तों, भगवान गणपति मंगल करता है, विघ्न विनाशक है, कल्याण करता है और जो कोई भी इनकी शरण में जाता है उसका कल्याण होता है। इसलिए आपको मैं बता दूं, देवता भी इससे अछूते नहीं थे। एक बार देवर्षि नारद भी जब संकट में फंस गए, इधर उधर घूमते रहे, जब संकट का समाधान नहीं हुआ तो शंकर जी के कहने पर उन्होंने संकट नाशन गणेश स्तोत्र की रचना की। इस स्तोत्र का स्तवन करने वाले कभी भी संकट में नहीं रहते हैं, उसका समाधान हो जाता है। इसलिए गणेश चतुर्थी के दिन इस स्तोत्र का यथासंभव पांच बार पाठ करें और रिद्धि सिद्धि आपके घर में होंगे, किसी भी प्रकार का संकट हो, गौरी पुत्र गणेश आपकी रक्षा करेंगे। कई लोग क्या करते हैं, घरों में, ऑफिस में गणेश जी की स्थापना करते हैं, लेकिन कई बार जाने अनजाने गलत जगह या वास्तु के अनुसार गलत दिशा में गणेश जी की मूर्ति स्थापित करने की वजह से पूजा का पूरा फल नहीं मिलता और कभी-कभी तो उल्टा दोष भी लगता है। इसलिए गणेश स्थापना के लिए दिशा और जगह की शुद्धता का ध्यान रखते हुए आपको स्थापना करनी चाहिए।
ध्यान रखना चाहिए गणेश जी की पीठ किस दिशा में हो। सबसे पहले उनको विराजमान करने के लिए घर का जो ब्रह्म स्थान है यानी जो main centre of the house है वहाँ पूरब दिशा या उत्तर पूरब कोण शुभ माना गया है। लेकिन भूल करके भी इनको दक्षिण या दक्षिण पश्चिम दिशा में नैऋत्य कोण में नहीं रखना चाहिए, इससे घर में हानि होती है। घर या ऑफिस में एक ही जगह पर गणेश जी की दो मूर्ति कहीं पे भी आपको एक साथ नहीं रखनी चाहिए, इससे ऊर्जा का आपस में टकराव होता है जो कि अशुभ फल देता है। एक से अधिक अगर गणपति की मूर्ति है तो या तो दोनों को अलग-अलग स्थान पे रखें या फिर एक मूर्ति आपको विसर्जन कर देनी चाहिए। दोस्तों, भगवान गणेश को मंगलमुखी कहा जाता है, इसलिए कभी भी गणेश जी के मुख की तरफ से माना जाता है सुख, समृद्धि, सौभाग्य, सिद्धि आदि आते हैं। वहीं गणेश जी का जो पीछे का भाग होता है, पृष्ठ भाग, उस पर दुख और दरिद्रता का वास माना गया है। इसलिए गणेश जी की जब भी स्थापना करते हैं ध्यान रखें कि मूर्ति का मुख दरवाजे की तरफ नहीं होना चाहिए, नहीं तो सुख समृद्धि आपके घर से बाहर चली जाती है। गणेश जी की प्रतिमा के पीछे दीवार होनी चाहिए, प्रतिमा के पीछे खाली जगह आपको नहीं रखनी चाहिए। और मूर्ति बाईं सूंड हो या दाहिनी हो, इसके ऊपर मैंने पूरा डिटेल्ड वीडियो दिया है, आप वो देख सकते हैं अगर अच्छे से समझना चाहते हैं। और नहीं तो फटाफट आपको बता दूं कि घर में आपको बाईं ओर सूंड वाले गणेश जी की मूर्ति रखना सर्वाधिक मंगलकारी माना गया है। बात आती है कि कौन से बाएं, आपका बाएं या गणेश जी का बाएं, तो आप ध्यान रख लें बाएं सूंड वाले गणपति मतलब गणेश जी की बाईं भुजा की ओर जिन गणपति की सूंड मुड़ी हुई हो वो बाईं बाएं सूंड वाले गणपति कहलाते हैं। और जिनकी सूंड गणेश जी की दाहिनी ओर मुड़ी हुई हो भुजा की ओर, वो दाईं सूंड वाले गणपति कहलाते हैं। इसलिए आपको हमेशा घर में बाईं सूंड वाले गणपति यानी कि बाईं भुजा की ओर मुड़े हुए गणपति रखना चाहिए। दोस्तों, दाहिनी सूंड वाले गणपति यूजुअली मंदिर में वो सिद्धि विनायक स्वरूप माना जाता है, इसलिए उनकी मंदिर में बहुत नियम से सेवा करनी पड़ती है, इसलिए मंदिर आदि में उनको विराजमान करने का नियम आता है। पूजन में आप ये सब तो करेंगे ही, साथ ही साथ गणेश जी को प्रसन्न करने के लिए गणेश पुराण हुआ, सहस्त्र नाम हुआ, गणेश चालीसा हुआ, संकट नाशन स्तोत्र हुआ, इन सभी का आपको पाठ करना चाहिए। जब तक गणेश जी आपके घर पे हैं नित्य हवन और आरती आदि करते रहे, भजन कीर्तन करते रहें और रोज आपको नियमित रूप से इसकी कथा जरूर सुननी चाहिए, इसमें आपको कोई चूक नहीं करनी है। ओम गण गणपति नमः, ये महामंत्र है। इस मंत्र का आपको रोज जपना है और आखिरी दिन आपको हवन करके मंत्र को पूर्ति देनी है। दशांश हवन करें। दशांश हवन क्या होता है, जितने मंत्र आप आपने किए हैं उसके टेन परसेंट मंत्रों से आपको हवन करना चाहिए। ऐसा करने से गणेश जी प्रसन्न होकर आपकी प्रत्येक मनोकामना को जरूर पूर्ण करते हैं। किसी भी कार्य को निर्विघ्न रूप से पूर्ण होने के लिए श्री गणेश जी की पूजा के बाद हवन करना अत्यंत आवश्यक है।
आप धन आगमन के लिए अगर करना चाहते हैं तो श्री सूक्त का पाठ भी रोज करें। इसके अलावा गरीबों को भोजन, कम से कम एक गरीब को आपको भोजन ज़रूर कराना चाहिए। और जो भी भक्त इस प्रकार से मूर्ति को स्थापित करके भगवान श्री गणेश की पूजन करते हैं, उन उस भक्त की भगवान श्री गणेश सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करते हैं। दोस्तों, भगवान गणेश की पूजा में कुछ गलतियां हैं जो नहीं करनी चाहिए। भूल आपको नहीं तो माना जाता है, धनवान भी कंगाल हो जाते हैं। सबसे पहले तो ये जान ले, पूजा में जलाए गए दीपक को कभी भी दूसरे दीपक से नहीं जलाना है। शिव पूजन विधान में बताया गया है, इससे आर्थिक हानि का सामना करना पड़ता है, मनुष्य गरीब हो जाता है। भगवान गणेश की पूजा में जलाए गए दीपक को खुद से नहीं बुझाना चाहिए, इससे आयु की हानि होती है। कभी भी एक हाथ में प्रणाम ना करें, शास्त्रों में बताया गया है इससे पुण्य नष्ट होता है, नरक की प्राप्ति होती है। और किसी भी केस में अगर दीपक बुझ जाए तो मन में बिना वहम विचार लाए कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा, अंधविश्वासी ना बनते हुए दोबारा से दीप को आपको जला देना चाहिए। किसी भी स्थिति में भगवान श्री गणेश को, जैसे हम लड्डू गोपाल को घर में अकेला नहीं छोड़ते, इसी प्रकार उनको भी जब तक स्थापना है घर में अकेला नहीं छोड़ना चाहिए। जब तक आपके घर में है आपको उनके साथ ही रहना चाहिए। इन केस आप छोटी फैमिली वाले हैं, बच्चे को स्कूल लेने आदि जाना है, किसी प्रकार की समस्या है आपके साथ, तो आप किसी भी देवी देवता को उनके साथ करके वहाँ बैठा के जाएँ कि हे जैसे माता रानी, हे शिव जी, आप इनका ध्यान रखना, मैं होके आती हूँ। ऐसे बोल करके आपको इधर उधर नहीं जाना चाहिए। जो काम से ज़रूरी जाना है वो करके वापस घर आए और गणेश जी को प्रॉपरली भोग रख के जाएं, ताकि ऐसा ना हो कि गणपति देव को पीछे से भूख लगे और वो भूखे रह जाएं। दोस्तों, जब तक गणपति देव आपके घर में हैं, जुआ आदि आपको नहीं खेलना चाहिए, चाहे कोई त्योहार हो चाहे कोई और बहाना हो। इसके अलावा आपको धोखा देना, झूठ बोलना, चोरी चमारी करना, ये सभी चीज़ें आपको बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। किसी भी प्रकार का घर में क्लेश या झगड़ा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। सभी सदस्यों को शांतिपूर्वक घर में रहना चाहिए। किसी भी प्रकार के मादक पदार्थों का सेवन नहीं करना चाहिए। दिमाग में अक्सर नकारात्मक विचार कुछ खाली रहता है, इंसान तो शैतान का घर होता है, वो आते हैं, वो नहीं आना चाहिए। पर पुरुष या पर स्त्री के बारे में किसी भी प्रकार के गलत भाव आपके मन में नहीं आने चाहिए। इस दौरान यहाँ तक कि इतनी भी मनाही होती कि पति पत्नी को भी इस दौरान अगर स्थापना है घर में तो शारीरिक संबंध स्थापित नहीं करने चाहिए। दोस्तों, भगवान श्री गणेश हो या कोई भी शुभ कार्य हो, यूजुअली क्या होता है, हम जब आ, कहीं शादी वादी में जाते हैं या कुछ करते हैं तो दूसरे की अंगूठियां पहन लेते हैं एक दूसरे की। ऐसा आपको गणेश पूजन में निषेध बताया गया है, इससे आपको शुभ फलों की प्राप्ति नहीं होती है।
पूजा करते समय जब आप कुश से जल से स्नान आदि कराते हैं, उस समय ध्यान रखें पिछले हिस्से से कुश का जो ऊपरी हिस्सा होता है, जो जड़ का हिस्सा होता है, वहाँ से आपको जल नहीं देना चाहिए। इससे भगवान को तकलीफ होती है और आप पाप के भागी बनते हैं। भगवान को उल्टा करके फूल चढ़ाने से भी अशुभ फलों की प्राप्ति होती है, इसलिए कभी भी फूल उल्टा ना चढ़ाएं, हमेशा सीधा करके। और ट्राई करें दुर्बा जब भी चढ़ाते हैं उनके मस्तक पर चढ़ाएं, कभी भी उनके पैरों पर आपको नहीं चढ़ाना चाहिए। गणेश जी और तुलसी माता दो अलग दिशा के लोग हैं। कभी भी गणेश जी की पूजा में तुलसी निषेध बताई गई है, इसलिए भूल से भी ऐसा नहीं कि पूजा फूल पुड़िया आपने मंगाई, उसमें खूब सारी तुलसी है तो आपने सजावट के लिए अपने हिसाब से तो भाव से आपने गणेश जी को तुलसी चढ़ा दी, पर ऐसी गलती नहीं करनी है, इससे गणपति देव नाराज़ होते हैं। जब तक गणपति देव आपके घर में है, भगवान गणेश स्थापित रहते हैं। घर के सदस्यों को लहसुन, प्याज, मांस, मदिरा आदि का सेवन वर्जित बताया गया है, लेकिन अगर कोई लोग नहीं मानते तो घर पे लड़ाई झगड़ा ना करें, छोड़ दें उनको अपने हाल पे। आप उस किचन में भोग ना बनाएं, अलग से फ्रूट्स आदि का भोग लगा दें या फिर मिठाई बाजार से ला करके गणपति देव को भोग लगाएं। पर सबसे पहले घर में क्लेश ना करें, शांति रखें। गणेश जी आपके घर में मेहमान के तौर पर हैं, इसलिए अगर आपके घर पे सात्विक भोजन बनता है तो सबसे पहले उनको ही खाना परोसना चाहिए। कुछ भी खाने से पहले सर्वप्रथम उन्हें ही अर्पित किया जाना चाहिए, इसके बाद सभी भक्त प्रसाद ले सकते हैं। दोस्तों, इस प्रकार से आपको पूजन करनी चाहिए। और मैं बता दूं, अगर आप कथा सुनना चाहते हैं, जो लोग वो सभी समझ लें, कथा को बड़े ध्यान से सुने। अगर आप पूजा के दौरान सुन रहे हैं कथा को, तो अपने हाथ में थोड़े से पुष्प और थोड़े से अक्षत ले लें और फिर इस कथा को सुने। कथा पूर्ण होने के बाद अक्षत और जो पुष्प है उसको आपको भगवान को चढ़ा देना चाहिए। शिव पुराण के अंतर्गत रुद्र संहिता के चतुर्थ खंड में ये वर्णन किया गया है कि माता पार्वती ने स्नान करने से पहले अपने मैल से एक बालक को उत्पन्न करके उसको अपना द्वारपाल बना दिया था। शिवजी ने जब प्रवेश करना चाहा तो बालक ने उन्हें रोक दिया। इस पर शिवगणों ने बालक से भयंकर युद्ध किया, परंतु संग्राम में उन्हें कोई पराजित नहीं कर सका। अंत में भगवान शंकर ने क्रोधित होकर अपने त्रिशूल से उस बालक का सिर काट दिया। इससे भगवती शिवा क्रुद्ध हो उठी और उन्होंने प्रलय करने की ठान ली। भयभीत देवताओं ने देवर्षि नारद की सलाह पर जगदम्बा की स्तुति करके उन्हें शांत किया और शिव जी के निर्देश पर विष्णु जी उत्तर दिशा में सबसे पहले मिले जीव हाथी का सिर काटकर ले आए। मृत्युंजय रुद्र ने गज के उस मस्तक को बालक के धड़ पर रखकर उसे पुनर्जीवित कर दिया। माता पार्वती ने हर्षातिरेक से उस गजमुख बालक को अपने हृदय से लगा लिया और देवताओं में अग्रगणी होने का आशीर्वाद दिया।
ब्रह्मा, विष्णु, महेश ने उस बालक को सर्वाध्यक्ष घोषित करके अग्रपूज्य होने का वरदान दिया और भगवान शंकर ने बालक से कहा, हे गिरिजा नंदन, विघ्न नाश करने में तेरा नाम सर्वोपरि होगा, तू सबका पूज्य बनकर मेरे समस्त गणों का अध्यक्ष हो जा। हे गणेश्वर, तू भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को चंद्रमा के उदित होने पर उत्पन्न हुआ है। इस तिथि में व्रत करने वाले के सभी विघ्नों का नाश हो जाएगा और उसे सब सिद्धियां प्राप्त होगी। इस प्रकार से श्री गणेश चतुर्थी का व्रत करने वाले की सभी मनोकामनाएं जरूर पूर्ण होती है। आप भी अपने फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे सभी को इस कथा को ज़रूर सुनाएं और बहुत सारे पुण्य की प्राप्ति करें। और साथ ही साथ किसी प्रकार के क्वेश्चन हो वीडियो के नीचे लिख के ज़रूर पूछ लें। सब्सक्राइब करके रखें ताकि आप और मैं आने वाले वीडियोस के थ्रू कनेक्टेड रहें। Love you all, take care. जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की जय, गणपति देव की एंड ganpati bappa morya.